हेलो दोस्तों, Guri electrician and plumber YouTube channel में आपका स्वागत है। आज हम लोग आपको बताएंगे कि Water Tank जब पानी की टंकी होती है उसको इंस्टॉल करते समय मेरे Plumber भाई या कोई और व्यक्ति उसमें थोड़ी सी गलती कर जाते हैं, जिसकी वजह से उसमें मच्छर, मक्खी, छिपकली वगैरह उसके पाइप में चले जाते हैं और बाद में वो हमें परेशानी होती है। उन पाइपों को ऊपर से बंद करने के लिए हम आज आपको इस वीडियो में बताएंगे और उसके लिए हमें क्या करना चाहिए उसके बारे में आगे वीडियो में बताया गया है। दोस्तों, उससे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। यह देखो दोस्तों, हमने एंड कैप से एयर कोल बनाया है, उसको हम लोग इन पाइपों के लगाएंगे और इनको बनाने के बारे में हम लोग आपको आगे की वीडियो में बताएंगे। हम लोग दोस्तों जिस तरह का आपका पाइप है, 1 इंची या 1.5 इंची या 1.25 इंची, उसी हिसाब से हम लोग इसका एंड कैप लेंगे और उस पर पेंसिल से मार्किंग करेंगे। मार्किंग करने के बाद दोस्तों हम लोग ड्रिल लेंगे, ड्रिल में बारीक बर्मा बिट डालेंगे और उससे उन जो हमने मार्किंग की है उन पे दोस्तों हम लोग सुराख निकालेंगे और ड्रिल से ज़्यादा से ज़्यादा इसमें सुराख निकालेंगे। दोस्तों इसमें बारीक सुराख ही निकालने चाहिए। अगर इसमें आप बड़े सुराख निकालोगे तो फिर से वही मक्खी मच्छर फिर से इसमें घुस सकता है और इसके अंदर चला जाएगा, जो बाद में हमें पाइप में परेशानी करेगा। इसीलिए इसमें बारीक सुराख ही निकालें। बारीक सुराख निकालने का मतलब यह है कि जो इसमें पाइप में एयर बनेगी वो इसमें से निकल जाएगी और इसमें कोई और चीज़, जानवर वगैरह इसमें घुस नहीं सकता।
ये देखिए दोस्तों, हमने इसमें सुराख निकाल लिए और ये अपना एयर कोल तैयार हो चुका है। एयर कोल हमने दोस्तों ये देखिए हमने ले आए और पाइप के ऊपर दोस्तों आप लोग अगर सलोशन लगा कर भी लगाना चाहते हैं तो इसको लगा लें, नहीं तो इसको ऐसे ही इसमें लगा दें ताकि कभी बाद में हम इनको खोल के ओपन निकाल के देखना भी पड़े पाइप में तो हम लोग देख सकते हैं। आपको वीडियो कैसी लगी दोस्तों हमें कमेंट करके बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। दोस्तों आगे से हम लोग अच्छी वीडियो बनाने की कोशिश कर रहे हैं। वैसे भी दोस्तों हम लोग अच्छी वीडियो बनाने की कोशिश करते हैं।